तो MIRJapur सीजन 3 आ चुका है, मैंने देख लिया है और कैसा लगा तो मेरे कहने के अंदाज से आप समझ गए होंगे कि बस ठीक ठाक है, उतना ज़्यादा मज़ा तो नहीं आया। ये वाला सीजन कुल मिला के 10 एपिसोड में है और शुरुआत के एपिसोड आपको कहानी को बिल्डअप करते लगेंगे, लेकिन जब जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे तो आपको लगेगा कि कितने एपिसोड में कहानी को बिल्ड कर रहे हैं। और जब आप आगे बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं तो आपको बाद में जाके एहसास होता है कि भाई आप एपिसोड 9 पर पहुंच चुके हैं, तब जाकर के कहानी बिल्ड होती है और यहाँ पर आपको यहाँ कछुआ चाली नजर आती है। कुल मिलाकर के वही पुराने कैरेक्टर हैं और वही पुराने इंसिडेंट्स हैं, बस उनको थोड़ा सा अपग्रेड कर दिया गया है। जैसा कि एक्चुअल लाइफ में भी होता है, चीज़ें आगे बढ़ती हैं, यहाँ भी आगे बढ़ा दिया गया है। असली मजा, असली मजा आप नौवें एपिसोड से मान सकते हो और दसवां तो है ही क्लाइमैक्स, उसमें तो सारा मजा तो है ही घुसा, जिसका आपको इंतजार है वो दसवें एपिसोड में है। कुल मिलाकर के यहाँ पूरे अगर सीजन की बात करें तो आपको देखने के लिए 9-10 घंटे चाहिए, क्योंकि 10 एपिसोड है, हर एपिसोड लगभग 50, 52, 55 मिनट ऐसा है। तो 10 घंटे अपने निकाल के रख दीजिए और इन 10 घंटों में से आप यकीन मानो कम से कम आपके 6-7 घंटे वेस्ट होने वाले हैं, क्योंकि कुछ खास नया नहीं है यहाँ पर। वही जैसा कि आपको पोस्टर में दिखाया गया है, कुर्सी सेंटर में है, कुर्सी में आग लगी है, बस कुर्सी के चक्कर में ही हर तरफ आग लगी है। कहानी को थोड़ा बड़ा बनाने के चक्कर में MIRjapur से लेकर के कहानी को थोड़ा और ग्रो कर दिया गया है और पूर्वांचल को ले लिया गया है। एक और खास बात इसमें एक कि जो अभी तक kaleenbhaiya एंड फैमिली का जो फोकस कहानी में रहता था वो फोकस यहाँ पर गायब है और कई सारे कैरेक्टर्स यहाँ पर फोकस में आ गए हैं। त्यागी की कहानी यहाँ पर फोकस में आ गई है। इसके अलावा एक और बात जो खास है, अभी तक के सीजन 1 और सीजन 2, अ, मोस्टली मेल, अ, कैरेक्टर के हिसाब से लिखे गए थे, मेल कैरेक्टर के हिसाब से हमें फिल्मांकन उनका दिखाया गया था, लेकिन यहाँ पर फीमेल कैरेक्टर भी बहुत वजनदार है और ऐसा लग रहा है कि शायद यहाँ की कहानी को लिखते समय फीमेल कैरेक्टर ही सेंटर में थे, क्योंकि पॉलिटिक्स से लेकर के बेडरूम तक सिर्फ उन्हीं का दबदबा दिखाया गया है। इस सीजन में डिसअपॉइंटमेंट भी बहुत है। जिन दो कैरेक्टर्स को लेकर के बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट था कि हमारे munnabhaiya आएंगे, हमारे kaleenbhaiya आएंगे, तो munnabhaiya को लेकर के तो यहाँ पर जीरो बटा सन्नाटा है, आपको कुछ खास नहीं नजर आएगा। और रही बात kaleenbhaiya की, तो kaleenbhaiya इतने लेट आते हैं कि आपको उनका आना ना आना कुछ खास समझ में नहीं आता है। हालांकि आप इसको थोड़ा सा बड़ा वाला कैमियो कह सकते हैं, आते हैं क्लाइमैक्स का मजा देकर के जाते हैं, तो भाई इसको कैमियो ही बोलो, उसको आना ना जाना नहीं बोल सकते। कुल मिलाकर के MIRjapur का सीजन 3 उतना ज्यादा मजेदार तो नहीं है जितना सीजन 1 और सीजन 2 था, लेकिन फिर भी सीजन 1 और सीजन 2 को पसंद करने वाले लोगों ने जिन वजह से उन दोनों सीजन को पसंद किया था वो दोनों वजह यहाँ पर हैं। वही गाली गलौच है, वही ब्रूटलिटी है, वही पॉलिटिक्स है, वही यहाँ पर एक खानदानी जंग है, कुर्सी की लड़ाई है, सब कुछ यहाँ पर है। जो कुछ पुराना था वो नया है, कुछ खास नहीं है, तो देखेंगे क्यों ये भी कुछ समझ में नहीं आता। लेकिन चूंकि MIRjapur का नाम इतना बड़ा है, ब्रांड बन चुका है, तो उसको देखना बनता है। जाइए देखिए और पता करिए कि इसमें नया क्या है।
यहाँ पर एक खास बात और मैं आपको बताना चाहूंगा कि पोस्ट क्रेडिट सीन भी है, हालांकि दो सीन है, मिड क्रेडिट सीन है, पोस्ट क्रेडिट सीन है, और वो लग रहा है कि सीजन फोर की तैयारी है। भाई जब आप सीजन थ्री में कुछ नया नहीं परोस पाए तो सीजन फोर में क्या उखाड़ लेंगे? मेरे हिसाब से तो इसको एंड अप करना चाहिए, कुछ नया लाना चाहिए। बाकी आप बताइए देख करके कैसा लगा आपको सीजन थ्री, क्या सीजन फोर आना चाहिए, और आएगा भी तो उसमें क्या आ सकता है? क्या फिर से मरे हुओं को जिंदा किया जाएगा, क्या फिर से टूटी मूर्तियों को जोड़ा जाएगा, या फिर कुछ और नया बिल्कुल सनसनाता हुआ लेकर के आएंगे? कमेंट करके अपनी राय बताइए क्या कुछ होने वाला है अब सीजन फोर में। चलो सीजन फोर छोड़िए, सीजन थ्री में क्या कुछ हुआ है कमेंट करके अपनी राय बताइए, कैसा लगा आपको।